एक
सुशील
ये माइंडसेट की बात है।
सुशील जी बोले, एक एक मिनट।
सर एक मिनट।
सौरभ जी, पाकिस्तान का भी जवाब यही होता है कि हम भी दहशतगर्दी के मारे हुए हैं। पाकिस्तान का जवाब जब आप उसके ऊपर आरोप लगाते हैं तो कहते हैं हमारे यहां आपसे ज्यादा दहशतगर्दी है। देखिए, जब कोई किसी को बम मार के उड़ाता है और फिर बम बनाता हुआ खुद बम उसके हाथ में फटकर मारा जाता है, तो बम बनाने वाला सहानुभूति का हकदार नहीं होता। बम बनाने वाला सहानुभूति का हकदार नहीं होता। जिस एचएमटी से रैनावारी जाते वक्त अगर किसी को सात घंटे लगते हैं तो सड़क पर सूडानी नहीं थे, इथोपिया से आए हुए नहीं थे, अफगानी पठान नहीं थे, वहां के स्थानीय थे जो आजादी मांग रहे थे, जो हमको आतंक के से डरा रहे थे, जो भारत के खिलाफ नारे लगा रहे थे। वो आसमान से टपके हुए लोग नहीं थे और वो लाखों की तादाद में थे। वो कोई दो चार केवल आतंकवादी, कोई जैश ए मोहम्मद या लश्कर नहीं था, मोहल्लों से निकले हुए लोग थे। वहां की स्थानीय मस्जिदों के लाउडस्पीकर को इस्तेमाल करने वाले लोग थे, हमारी मुखबिरी करने वाले लोग थे, हमारे घरों में घुस गए, दुकानों में घुस गए, खेतों में घुस गए, वो लोग थे। आप कितना झूठ बोलेंगे? हां, कश्मीरी मुसलमान मारे गए, इसलिए नहीं मारे गए क्योंकि वो मुसलमान थे, वो इसलिए मारे गए क्योंकि उन पे शक था कि ये मुखबिर हैं। वो इसलिए मारे गए क्योंकि उनसे खदशा था कि ये जिहाद की राह में रोड़ा हैं। उन पे शक था कि ये देशभक्त हैं, उनसे आपसी रंजिश थी, झगड़े थे और बहुत सी वजहें थी, लेकिन ये वजह कतई नहीं थी कि ये मुसलमान है, रोजा नमाजी है। लेकिन जो हिंदू मारे गए, Kashmiri pandit मारे गए, उनका एक ही कसूर था कि वो हिंदू हैं। वो हिंदू होने के कारण मारे गए। किसी हिंदू ने मुसलमान को नहीं मारा। मैं महीनों सालों से पूछ रहा हूं, मुझे एक मुसलमान का नाम बता दीजिए जिसको किसी कश्मीरी हिंदू ने मारा हो,
बिल्कुल बिल्कुल ठीक।
एक का। और मैं यहां कहता हूं दावे के साथ, मुझे झुटला दीजिए कि हर कश्मीरी हिंदू को मारने वाला मुसलमान था, हर कश्मीरी हिंदू का बलात्कार करने वाला मुसलमान था। मुझे एक मस्जिद दिखा दीजिए जिसका शीशा भी चटकाया हो किसी कश्मीरी हिंदू ने, एक मस्जिद का नाम बता दीजिए। हर मंदिर को वैंडलाइज करने वाला मुसलमान था, हर मंदिर को, हमारे शमशान तक खा गए। घर बार दुकान व्यापार तो छोड़िए, और ये लोग आसमान से नहीं उतरे ऐसा करने के लिए।
जी हसनैन, एक
तो सच्चाई से आप आंखें नहीं चुरा सकते।
अभी देख लेते हैं, हसनैन जवाब दे।
देखिए, जिस।